Hello guys, welcome back to my channel and here we are going to talk about the spoiler of Pit Babe episode 13. तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था चार्ली वापस आ गया है और उसी ने टॉनी के लोगों से बेब को बचाया था, पर सभी इस वक्त टॉनी के कब्जे में थे। इधर बेब को अपने आंखों पे विश्वास नहीं होता कि उसके सामने चार्ली ही खड़ा हुआ है, पर जब चार्ली बेब को उसका हाथ पकड़कर उसे फ्लोर से उठाता है तभी बेब को ये विश्वास हो जाता है कि वह सच में ही चार्ली है। तो वो कस के चार्ली को हक कर लेता है और उससे कहता है, तुम सच में ही यहाँ पर हो, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है, पर मुझे ये यकीन था कि तुम जिंदा हो, तुम मुझे छोड़कर कहीं नहीं जा सकते। बेब की बातें सुनकर चार्ली की आंखों में भी आंसू आ जाता है और वो बेब से पूछता है, पर मैंने तुमसे इस बार भी झूठ बोला है, तो क्या तुम मुझे माफ़ कर दोगे? चार्ली की बात सुनकर बेब कहता है, मैंने बहुत दिनों पहले ही ये डिसाइड कर लिया था कि चाहे जो हो जाए मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा, तुम्हें कभी अपने से दूर नहीं जाने दूँगा और मैं तुम पे कभी गुस्सा नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे विश्वास है कि तुम चाहे जो भी करो पर तुम मुझे धोखा नहीं दोगे। बेब की इस बात का कोई रिप्लाई चार्ली कर पाता इससे पहले ही टॉनी के लोग वहाँ पर आ जाते हैं और बेब और चार्ली को पकड़ के टॉनी के पास लेकर जाते हैं। इधर टॉनी के लोग से बचकर भागते वक्त जेफ और एलन भी पकड़े जाते हैं और नॉर्थ और सोनिक को तो विनर ने पकड़ लिया था। तो सभी को एक साथ देखकर टॉनी को बहुत ही गुस्सा आता है और वो समझ जाता है कि सभी उसके साथ गेम खेल रहे थे उसको पकड़वाने के लिए, इसलिए वो सभी को पकड़ लेता है और यहाँ पर सभी के बीच में फाइट हो जाता है और सभी के बीच में गोली भी चलता है। तो यहाँ पर ये चांस है कि वह आगे आकर टॉनी के तरफ गोली चलाता है, क्योंकि टॉनी बेब को गोली मारने जा रहा था, इसलिए वे बेब और टॉनी के बीच में आ जाता है और गोली वे को लग जाता है। तो यहाँ पर ये चांस है कि खेंता और बेब के पापा सभी को टॉनी के बाहर से बचा लेते हैं और टॉनी को अपने किए की सज़ा मिल जाता है, जिसके बाद सभी वे को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। तो सूत्रों के मुताबिक यहाँ पर वे का मौत हो जाता है, पर यह सच है या नहीं इसका करेक्ट इन्फॉर्मेशन मुझे अब तक नहीं मिला। पर यहाँ पर एक बहुत ही इमोशनल सीन भी है जहाँ पर वे फिर से बेब से माफ़ी मांगता है और इस बार बेब भी अपने दोस्त को माफ़ कर देता है, क्योंकि वे का इंटेंशन सच में ही किसी को चोट पहुंचाने का नहीं था। वो बस टॉनी से बहुत डरता था कि कहीं अगर वो टॉनी की बात नहीं मानेगा तो टॉनी बेब के साथ कुछ कर ना दे। तो ऐसे ही कुछ दिन बाद सब कुछ ठीक हो जाता है और सभी के लाइफ एक नॉर्मल ट्रैक पर आ जाते हैं, जहाँ पर हम जेफ और एलन को क्यूट कपल मोमेंट देखते हैं और बेब को तो अपने बॉयफ्रेंड के साथ साथ अपने पापा भी मिल चुके थे, तो बेब तो बहुत ही ज़्यादा खुश था और फिर से वो अपने रेसिंग ट्रैक पर वापस आ जाता है, जहाँ पर हमें फिर से बेब और चार्ली का हॉट इंटीमेट सीन देखने को मिलता है, क्योंकि बेब चार्ली से पूछता है कि पापा को क्या सच में ही मम्मा चाहिए।
तो चार्ली कहता है ऑफ कोर्स ममा को पापा चाहिए। तो इतना कहकर चार्ली बेब को वेस्ट पकड़कर उसको अपनी तरफ खींचता है, जिसके बाद दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और ये किस धीरे धीरे पैशनेट किस में बदल जाता है और दोनों एक दूसरे के साथ फिर से इंटीमेट होते हैं। ओके गाइस, आज के spoiler में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।